नमस्कार दोस्तों मैं जोती शिचारे डॉक्टर संधिया आपका स्वागत करती हूँ आस्ट्रो सेच की यूट्यूब चानल पे और आशा करती हूँ कि आप बहुत स्वस्त होंगे दोस्तों आज 10 जून 2022 आज की दिन की शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से आज शुकर चर्क कन्या विश्चेक धनुमीन नई दिली के समय अनुसार अभी जीत मूरत है ग्यारा बचकर बावन मिनट से बारा बचकर अर्टालीस मिनट तक राहुकाल समय है दस बचकर 35 मिनट से बारा बचकर 20 मिनट तक तो इस दोरान आपको कोई भी शुपकारे नहीं करना है सु मेश राशी की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों अपने स्वास्थे को लेकर जादा चिंता ना करें क्योंकि इससे आपकी बिमारी और बिगड़ सकती है लंबे समय से आटके मुहावजे और कर्ज आभी आखिरकार आपको मिल जाएंगे बच्चे आपको घरेलू कामकाज नित्ता करने में मदद करेंगे पुरानी आदों को जहन में जिंदा कर दोस्ती को फिर से तरोताजा करने का वक्त है खुद को अभी व्यक्त करने के लिए अच्छा समय है और ऐसे प्रोजेक्ट पर काम कीजिए जो रचनात्मक हो इस राशी के जार तक आज के दिन अपने भाई बह इनों के साथ घर पर कोई मूवी या मैच देख सकते हैं ऐसा करके आप लोगों के बीच प्यार का इजाफा होगा जब आपका जीवन साती जब सारे मन मुटा गुला कर प्यार के साथ आपके पास फिर आएगा तो जीवन और भी सुन्दर लगीगा तो लखी नंबर आपका छे है लखी कलर आपका पार दर्शी और गुलावी है आज आपके लिए खास उपाय है कोड़ी वागोंगे बहरे व्यक्ति की मदद करने से स्वास्ते अच्छा होगा तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों व्रिशप राशी की तरफ तली बुनी चीजों से दूर रहें और अगर आप कारेशेतर में बहतर करना चाते हैं तो अपने काम में आधुनिक्ता लाने की कोशिश करें इसके साथ ही नई तकनीक से अपडेटेड रहें अगर आपको लगता है कि कुछ लोगों की संगती करना आपके लिए ठीक नहीं है और उनके साथ रहकर आपका समय बरब है आज आपके लिए खास उपाय है अपने प्रेमी प्रेमिका को समय समय पर सफेद वस्तू गिफ्ट में देते रहें इससे प्रेम संबंदों में बढ़ उत्री होगी मित्वन राशी की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों अपने दफकर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और व बोलती आज आपके प्रिये की आँखे आपको वाकरी कुछ खास बताएंगी लोग आपको अपने बढ़िया काम के लिए कारेशेतर में पहचानेंगे आप खुद को समय देना चाहते हैं और आज तो आपको काफी खाली समय मिलने की संभावना भी है खाली समय में आज आप खेल खेल सकते हैं या जिम जा सकते हैं जीवन साती की मासूमियत आपके दिन को कुछ खास बना सकती है तो लखी नमबर आपका तीन है लखी कलर आपका केशरिया और पीला है आज आपके लिए खास उपाय है बढ़ का पेड़ गानी की बरगत के पेड़ को मीठे सीचे इससे नौकरी बिजनस में तरक्की होगी तो कैसा रहेगा करक राशी वालों का राशी चलते हैं आगे आज आपके पास अपनी सेहत और लुक्स से जुड़ी चीजों को सुधारने के लिए परयाप समी होगा आपका कोई पोडोसी आज आपसे धन उधार मांगने आ सकत प्यार में थोड़ी निराशा आपको हतुत साहित नहीं कर सकेगी आज आपके पास अपनी धनार्जन की शम्ता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होंगे आज आप व्यस्त दिन चर्यक के बावजूत भी अपने लिए समय निकाल पाने में समर्थ होंगे और इस और अच्छनी मंदिर में चड़ाने से प्रेंट सम्मंदों में मजबूती आएगी तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों सिंग राशी की तरफ इससे पहले की नाकरात्मक विचार मानसिक बिमारी का रूप ले ले आप उन्हें खत्म कर दे ऐसा आप किसी दान कुनने के काम में स सलहा ले सकते हैं आपके आकर्शन और व्यक्तित्व के जरिये आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे आपकी प्रेम कहानी आज एक नया मोल ले सकती है आपका साथी आज आपसे शादी को लेकर बात कर सकता है ऐसे में कोई भी पैसला लेने से पहले आपको विचार अवश्य कर सकते तो आपको मानसिक परिशानियां हो सकती है जीवन साथी के साथ हसते खिल खिलाते हर पल के मज़े लेते हुए आप महसूस करेंगे कि आपकी शोरावस्ता में लौट गई है लगकी नमबर आपका पांच है लगकी कलर आपका हरा और फिरोजी है आज आपके लिए खास खासकर अपने पर्स को आज बहुत संभाल कर रखे आपकी ज्यान की प्यास आपको नए दोस्त बनाने में मददधार साबित होगी शाम के लिए कोई खास क्योजना बनाए और कोशिश करे कि यह जादा से जादा रुमानी हो कार्याले में कोई आपको कुछ बढ़िया का अनुभव करेंगे तो लग्की नमबर आपका तीन है लग्की कलर आपका केसरिया और पीला है आज आपके लिए खास उपाय है चांदी का टुकड़ा या चांदी का सिक्का जेव में सदैव रखने से धनकी वृद्धी होगी तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों तुला रा जीवन साती जिन्दगी में बदलाव लाने में मदद करेगा खुद को एक जिन्दा दिल और गर्म जोशी से भरा इंसान बनाए जो जिन्दगी की राह अपनी मेहनत और काम से बनाता है साथ ही इस राह में आने वाले गड़ों और दिक्कतों से दिल छोटा ना करें अपने शौकोब को पूरा करने में कर सकते हैं आप कोई किताब पढ़ सकते हैं या अपना पसंदीदा म्यूजिक सुन सकते हैं कर्चों को लेकर जीवन साती से तनातनी संभव है तो लकी नमबर आपका छे है लकी कलर आपका पार दर्शी और गुलाबी है आज आपके लिए खास को समय समय पर सफेद वस्तुएं गिफ्ट में देते रहें इससे प्रेम संबंदों में बढ़ोत्री भी होगी और इससे शुक्र दे प्रसन्न भी होगी तो विश्चिक राशी की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों किसी दोस्त की जोच्शी सलाह आपकी सेहत के लिए काफी उपय कि आप अपने प्रिये की बहुं में खुशी अराम और उल्लास महसूस करेंगे आप महसूस करेंगे कि आपकी रचनात्मक्ता कहीं खो गई है और फैसले करने में आपको खासी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा अगर आप किसी विवाद में उलत जाएं तो तल्क करने से बची शावी शुदा जिंदगी के नजरिये से चीजे का भी अच्छी रहेंगी तो आपका लखी नंबर साथ है लखी कदर आपका क्रीम और सफेद है आज आपके लिए खास उपाय है पीले सूरज मुखी के पौधे घर में लगाने से नौकरी वा बिजनस में तरक सकता है काम का तनाव आपके दिमाग पर च्छा सकता है जिसकी वज़े से परिवार और मित्रों के लिए वक्त नहीं निकाल सकेंगी प्रेम जीवन की दोर को मजबूत बनाए रखना चाहते हैं तो किसी तीसरे की बातों को सुनकर अपने प्रेमी के बारे में कोई भी राय बनाए लाबदा एक दिन है इसलिए कोशिश करें और आगे बड़ें अच्छे मौके आपका इंतिजार कर रहे हैं किसी पार्क में घूमते समय आज आपकी मुलाकात किसी ऐसे शक्त से हो सकती है जिससे अपीत में आपके मतवेद थी संभव है कि शुरुआत में जीवन सात रखने के लिए बास, बैत, सरकंडा की टोकरी, त्रे का प्रयोप करने से पारिवारिक जीवन की बाधाएं दूर होगी तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों मकर राशी की तरफ किसी सज्जन पुरुष की डैविये बाते आपको संतोश और धांड़स बंधाएंगी कुछ जीवन में नई उर्जा का संचार कर सकते हैं, किसी भी तरह की साजीदारी करने से पहले उसके बारे में अपनी अंदरूनी भावना की बात जरूर सुने, कोई अध्यात्मिक गुरू या बड़ा आपकी सहयता कर सकता है, यह दिन शादी शुदा जिंदगी के सबसे खाग दिनों में से एक रहेगा, तो लखी नमर आपका चार है, नती कलर आपका भूरा और सलेटी है, आज आप ते ले खास उपाय है, चंद रूदे के बाद चंद्रमा की किर्णों में बैठ कर खीर खाने से पारिवारिक सुक बढ़ता है, तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों कुम गलत पायदानों ठाने दे, आज ही लंबे वक्त से चले आ रहे हैं जगडों को सुलजा लें क्योंकि हो सकता है कि कल बहुत देर हो जाए, ऐसे लोगों के साथ जुड़े जो स्थापित है और भविश्य के रुजानों को समझने में आपकी मदद कर सकते हैं, आपके दौरा आज खाली समय में ऐसे काम किये जाएंगे जिनके बारे में आप अक्सर सोचा करते हैं, लेकिन उन कामों को कर पाने में समर्थ नहीं हो पाते हैं, आपका जीवन साथी रोजाना की जरुरतों को पूरा करने से अपने हाथ पीछे खीच सकता है, जिसके चलते आपका मन उद होने की संभावना है, तो लक्की नमबर आपका दो है, लक्की कलर आपका सिल्वर और सफेद है, आज आपके लिए खास उपाय है, अपने प्रेमी या प्रेमी का से मिलते वक्त उन्हें पीले फूल जरूर दे, इस से प्रेम संबंद मजबूत होगी, तो आखरी राशी की बढ़ते हैं दोस्तों, मीन राशी की तरफ आज शांत और तनाव रहित रहे, आर्थिक पक्ष के मजबूत होने की पूरी संभावना है, अगर आपने किसी शक्स को पैसा उधार दिया था, तो आज आपको वो पैसा वापस मिलने की उमीद है, अपने जीवन साती के साथ ब अपने लिए वक्त निकाल पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन आज ऐसा दिन है, जब आपके पास अपने लिए भरपूर समय होगा, जीवन साती के साथ हस्ते खिल्खिलाते हर पल के मज़े लेते हुए, आप महसूस करेंगे कि आप कि शोरा वस्ता में लौट गई है, लख तो उमीद करती हूँ कि आपको इवीडियो पसंद आई होगी, प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलिए, जै श्री कृष्णा